आपका क्वालिफिकेशन स्टेटस
मेरा सीएस डिप्लोमा है, इंजीनियरिंग।
इंजीनियरिंग करके आप pandokhar dham से जुड़ करके
नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है। साल भर हो गया, बेवकूफ़ इंसान एक बार बनता, दो बार बनता। मेरे को बारह महीने हो गए आते आते, मैं बारह महीने बेवकूफ़ थोड़ी ना बन।
नहीं वो तो खुद गलत है ना। उनके यहाँ होता होगा इसलिए वो गुरु जी को बोल रहे हैं। वो यहाँ आके देखे जब समझ में आएगा है क्या चीज़।
जिस दिन उनका ये सपना साकार हो जाएगा, वो फीस लेना छोड़ देंगे। उसके बाद आप आइए, बालाजी में माथा टेकिए, वहाँ अर्जी लगाइए, वो फ्री हो जाएंगे।
फिर भी आप चक्कर पे चक्कर लगा
हाँ एक मैं ही नहीं मेरा पूरा परिवार जुड़ा है यहाँ से। हर महीने कोई ना कोई बच्चा आता है बेटी आके रह गई आठ दिन रह के गई बेटी भी। गुरु जी से मुलाकात हो ना हो मंदिर में दर्शन करने से काफ़ी कुछ मिलता है। तो शक्ति पुत्र क्या करेंगे उसमें?
नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। मैं तेज प्रताप, उत्तर प्रदेश गोरखपुर से, और मैं इस समय विजिट किया हूँ pandokhar dham में। pandokhar dham मध्य प्रदेश के दतिया जिले का एक त्रिकालदर्शी दिव्य दरबार है और यहाँ पे मैं विजिट किया हूँ और लोगों से जानकारी लेता हूँ कि लोगों के कैसे काम होते हैं यहाँ पे और लोग कब से यहाँ आ रहे हैं। तो हमारे साथ एक मैम जुड़ी हैं। मैम, कहाँ से हैं आप?
मैं छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से हूँ, तहसील परासिया।
कब से आप आ रहे हैं पंडोखर?
एक साल हो गया।
एक साल में क्या एक्सपीरियंस किया?
काफ़ी एक्सपीरियंस है, जैसे कि अभी पापा की बहुत सारी चीज़ें हैं, पापा का हव, हवन यज्ञ चल रहा है, मेरे पापा का बीपी प्रॉब्लम है, लेकिन जब पापा यहाँ रहते हैं मेरे पापा कभी गोली नहीं खाते। वो चार दिन रहे, पाँच दिन रहे या पंद्रह दिन रहे, सबसे बड़ी रियलिटी यही है। उसके बाद मैंने थर्टी टू तक शादी का बिल्कुल विचार नहीं बनाया था। मैं जब से आई पापा के साथ, मैंने दो महीने में सडनली सोच भी लिया कि हाँ मुझे शादी करना है। गुरुजी की कृपा से मेरी शादी फिक्स भी हो गई, पाँच महीने मेरी शादी को भी हो गए।
आपके मन में क्या ऐसे विचार थे कि आप यहाँ आने से पहले शादी नहीं करना चाहते?
मुझे करना नहीं था क्योंकि मेरे ब्रदर नहीं है, पापा जी अकेले थे, तो मुझे ये था कि मुझे मेरे पापा के साथ ही रहना है। और अभी भी मैं अपने पापा के साथ यहाँ हमेशा आती हूँ, वो जब भी आते हैं मैं पंडोखर ज़रूर आती हूँ।
pandokhar dham में आपको अ, रहने से संबंधित, खाने से संबंधित किसी समस्याओं का सामना करना करना पड़ता है या भोजन पानी के लिए कहीं कोई पैसा लेना देना, क्या यहाँ का सिस्टम?
सर दोनों टाइम भंडारा चलता है सुबह शाम। आप दोनों टाइम अगर वहाँ का खाना चाहते हैं तो वो खाइए, अगर बाहर खाना है तो रीजनेबल रेट है, सत्तर रुपये में भरपेट खाना मिलता है। बाकी एक्स्ट्रा आपको कुछ नाश्ता करना है, सभी चीज़ के रीजनेबल है। जो बोल रहा है कि महंगा है तो नहीं है। मानती हूँ जो बहुत लो मिडिल क्लास फैमिली है उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करना पड़ता है पहली बार में, बाकी उनके लिए भंडारा है। दोनों टाइम फ्री में सुबह शाम भंडारा चलता है, आप दोनों टाइम खाइए, कोई इशू नहीं है। और क्या चाहिए?
आपके पिताजी कोई जॉब करते हैं?
नहीं, मेरे पापा रिटायरमेंट है।
किस पद पे थे वो?
पापा नगर पालिका में थे।
उनकी क्वालिफिकेशन स्टेटस के बारे में जानकारी है?
मेरे पापा नहीं, मेरे को इतना आइडिया नहीं है, मैंने कभी पूछा नहीं।
आपका क्वालिफिकेशन स्टेटस क्या है?
मेरा सीएस डिप्लोमा है, इंजीनियरिंग।
इंजीनियरिंग करके आप pandokhar dham से जुड़ करके यहाँ पे आस्था और श्रद्धा का जो केंद्र बिंदु बना धाम है, वहाँ पे कहीं ऐसा तो नहीं ना कि आपको बेवकूफ़ बन रही हैं?
नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है। साल भर हो गया, बेवकूफ़ इंसान एक बार बनता, दो बार बनता। मेरे को बारह महीने हो गए आते आते, मैं बारह महीने बेवकूफ़ थोड़ी ना बनती।
गुरुजी ऐसा बताते हैं कि और यहाँ पे पढ़े लिखे लोग ही बेवकूफ़ बनते हैं।
ऐसा कुछ नहीं है, किसने कहा? ये गलत चीज़ है।
कुछ लोगों के द्वारा आरोप प्रत्यारोप आरोप प्रत्यारोप लगाया जा रहा है pandokhar dham पे कि यहाँ पे लोग आकर के ठगे जाते हैं, लोगों के पैसे लूटे जाते हैं, तो इस पे क्या एक्सपीरियंस है?
ऐसा कुछ नहीं है, गुरुजी अपनी मेहनत की फीस लेते हो और उनने तो लाइव बोल भी दिया है कि जिस दिन उनका ये सपना साकार हो जाएगा वो फीस लेना छोड़ देंगे। उसके बाद आप आइए बालाजी में माथा टेकिए, वहाँ अर्जी लगाइए, वो फ्री हो जाएंगे।
गुरुजी से जो मिलने का एक प्रोसेस होता है उसमें एक ही बार पैसे लिया जाता है कि बार बार उतने पैसे आपसे लिए जाते हैं?
नहीं, सिर्फ एक बार आपको पर्ची कटाना है, एक रुपए से लेके आप जितने की कटा सकते हैं वो आपकी स्वेच्छा है। बस हाँ, बस ये थोड़ा सा आपको समय देना पड़ता है यहाँ पे, आठ दिन, दस दिन, पंद्रह दिन।
स्वेच्छा अनुसार। और मंदिर परिसर में जहाँ पूजा पाठ की जाती है या फिर धाम से संबंधित किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा कोई दबाव बनाया जाता है कि आप यहाँ इतने पैसे का चढ़ावा करिए?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं, मैंने तो आज तक एक रुपए का प्रसाद भी नहीं चढ़ाया है। सिर्फ मेरे हस्बैंड पर, परसों पहली बार आए थे तो मैंने सिर्फ एक नारियल चढ़ाया उनके साथ, बाकी बारह महीने में मैंने एक रुपये भी कहीं दान नहीं डाले। हाँ।
आपके आपके हस्बैंड का क्या जॉब करते हैं?
हाँ, वो रिलायंस में ऑडिटर हैं।
उनका क्वालिफिकेशन स्टेटस?
उनका क्वालिफिकेशन अलग अलग है वैसे तो, अभी जैसे उनका एग्रीकल्चर से है, फिर बीए भी है, तो अभी वो रिलायंस में रायपुर में एडिटर है।
मतलब वेल क्वालिफाइड हैं।
बिल्कुल।
तो पढ़े लिखे लोग यहाँ पे आ करके अगर इस तरीके से इस आस्था के केंद्र से जुड़े हुए हैं तो कहीं ना कहीं पढ़े लिखे लोग बेवकूफ़ आज के ज़माने में बनने वाले हैं नहीं, क्योंकि हर व्यक्ति प्रति व्यक्ति जो है अपना सचेत है, सतर्क है और प्रति व्यक्ति को कोई बेवकूफ़ नहीं बना सकता है। हम आंटी जी से जुड़ते हैं और जानते हैं आंटी जी से कि क्या है pandokhar dham की सच्चाई। आप कहाँ से,
मैं छिंदवाड़ा से हूँ, एमपी।
कब से आ रही हैं?
मैं एक साल से आ रही हूँ, तो एक साल में कम से कम मैं यहाँ पर एक एक महीना रह के चले गई हूँ। कई बार आए जा आते तो हम लोग आठ दस दिन जाते ही नहीं यहाँ से, क्योंकि यहाँ पर बढ़िया खाना पीना मिलता, दोनों टाइम मस्त रहते।
खाने पीने के पैसे लगते हैं
नहीं, कुछ नहीं, पैसे पैसे लगते होते रहते कैसे?
और ठहरने का?
ठहरने का भी व्यवस्था, पूरी व्यवस्था बनाई गुरु जी ने। गुरु
कुछ कुछ लोगों के द्वारा आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं इस धाम के ऊपर कि यहाँ पे सौ रुपये थाली खाने का लिया जाता है।
नहीं, वो तो खुद गलत है ना, उनके यहाँ होता होगा इसलिए वो गुरु जी को बोल रहे हैं। वो यहाँ आके देखे जा समझ में आएगा कि है क्या चीज़ करके।
यहाँ पे जो भंडारा चलाया जाता है उस भंडारे में सुबह शाम जो भी भोज कार्यक्रम चलता है उसमें तकरीबन क्या आपका अनुमान है कितने लोग भोज कार्यक्रम में बैठते होंगे?
दस हज़ार लोग बैठते होंगे, दस हज़ार भी होते, पाँच हज़ार भी, बढ़ते जाती संख्या तो बढ़ते जाती डेली।
अनलिमिटेड है।
हाँ, वही वो नहीं है वहाँ पर कि और कोई वो नहीं, दोनों टाइम भरपेट खाना मिलता बढ़िया, तो पब्लिक बढ़िया सुख शांति से यहाँ रहती है, यहाँ कोई किसी कोई दिक्कत नहीं है।
एक साल से आप यहाँ पे आ रही हैं, जो भी आपकी समस्याएं थी वो सुलझ गई?
सब सुलझ गई, जब तो आ रहे दोबारा और नंबर लगाए हमने तो गुरुजी पास।
समस्या तो आपकी पूरी हो गई, फिर भी आप चक्कर पे चक्कर लगाए।
हाँ, अवश्य पूरी हो गई। हाँ, एक मैं ही नहीं, मेरा पूरा परिवार जुड़ा है यहाँ से। हर महीने कोई ना कोई बच्चा आता है, बेटी आके रह गई, आठ दिन रह के गई बेटी भी।
खास तौर से शक्तिपुत्र महाराज के द्वारा और उनके धाम के द्वारा कुछ उनके तथाकथित लोग हैं जिनके द्वारा आरोप प्रत्यारोप pandokhar dham पे लगाए जा रहे हैं बेवजह, और शुरुआत उन्हीं के द्वारा की गई है, इस पे आप क्या कहेंगे?
मैं शक्तिपुत्र से वही बोल रही हूँ कि मेरे गुरुजी पर क्यों भिड़े हैं, क्या बिगाड़े गुरुजी ने? और जब गुरुजी किसी के इसमें जाते ही नहीं है तो वो क्यों गुरुजी से मतलब रख रहे हैं, क्यों पूछ रहे हैं उनसे, उनके बारे में? उनको दिक्कत क्या है शक्तिपुत्र को? और मेरे को यही अब कई बार मन में आता है कि मेरे गुरु तो ऐसा कुछ है ही नहीं, निस्वार्थ है और उनके ऐसे कोई धाम भी नहीं है। लेकिन शक्तिपुत्र पुत्र से मैं प्रार्थना कर रही हूँ, बोल रही हूँ कि मेरे गुरु के प्रति वो आज के बाद कभी कुछ बोले नहीं करके, क्योंकि मेरे को बहुत गुस्सा आती है इस चीज़ में। कोई गुरु जी गलत नहीं है।
तो कहीं ना कहीं जो भी आरोप प्रत्यारोप लगाए जाते हैं इसमें तो भक्त लोग भ्रमित होते हैं।
नहीं, भ्रमित होने से भ्रमित होने वाले होए, लेकिन हर कोई भ्रमित थोड़ी होता है।
जो नए लोग यहाँ पे आना चाहते हैं और उनको इस धाम से संबंधित कोई जानकारी नहीं है और उनको शक्तिपुत्र महाराज के चमचों के द्वारा भ्रमित किया गया है, तो उस पे आप नए लोगों को क्या ब- कहना चाहेंगी धाम से संबंधित?
वो चमचे ना बने, वो pandokhar dham से जुड़े, जो आना है वो रुके नहीं, अपने कर्म सार्थ करे यहाँ पर आके। उस पर नदी गई गंगा नदी में नहाओ, गुरु जी से मुलाकात होए ना होए, मंदिर में दर्शन करने से काफ़ी कुछ मिलता है। तो शक्तिपुत्र क्या करेंगे उसमें? और कितने वो, वो भक्त वो होए, भ्रमित होए, तो भ्रमित होने के बाद ही उनको बाद में सोचना चाहिए कि आगे जाके आके देखे ना यहाँ पर पहले कि क्या चीज़ें करके pandokhar dham.